हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग प्रैक्टिकल के द्वारा समझते हैं कि यदि अलग-अलग शक्ति के बल्बों को समांतर क्रम तथा श्रेणी क्रम में लगाते हैं तो किस बल्ब का प्रकाश अधिक होगा या कौन सा बल्ब अधिक प्रकाश देगा और कौन सा बल्ब कम प्रकाश देगा, इसके कारण को हम लोग समझते हैं। सबसे पहले हम लोग समझते हैं समांतर क्रम संयोजन में। देखिए, अब हम लोग समझते हैं कि समांतर क्रम में जब बल्बों को जोड़ते हैं तो सबसे पहले हमने क्या किया, यहाँ पर तीनों बल्बों के एक सिरे को हमने एक बिंदु पर ले लिया और इसको एक बिंदु पर जोड़ दिया। अब एक बिंदु से जोड़ने के बाद दूसरे सिरे को दूसरे बिंदु से जोड़ देते हैं, तो यहाँ पर दूसरे सिरे को दूसरे बिंदु से जोड़ रहे हैं। अब इन सिरों को जोड़ने के पश्चात अब हम लोग देखेंगे कि इसे हम विद्युत स्रोत से जोड़ दे रहे हैं, तो वैद्युत स्रोत यहाँ पर इसको ले आते हैं, तो वैद्युत स्रोत से इसको हम क्या करते हैं, जोड़ दे रहे हैं। अब जैसे ही वैद्युत स्रोत से जोड़ेंगे तो अब यदि आप देखोगे आप लोग कि ये दो 200 वाट वाला बल्ब है, इन 100 वाट वाले बल्बों की अपेक्षा अधिक प्रकाश दे रहा है। इसका कारण क्या होता है, इसको हम लोग पहले समझते हैं। तो देखो, समांतर क्रम संयोजन में बल्ब के सिरों का विभवांतर समान होगा। अब यदि प्रत्येक बल्ब के सिरों का विभवांतर समान होगा तब हम लोग शक्ति P बराबर V स्क्वायर अपॉन आर लगाएंगे। तो यहां से हमको P व्युत्क्रमानुपाती प्राप्त हो रहा है R के। अब देखिए, जिसका प्रतिरोध कम होगा उसमें धारा ज्यादा जाएगी और जब धारा का मान अधिक होगा तो वह बल्ब अधिक प्रकाश देगा। या आप यह समझिए कि जिस बल्ब में प्रतिरोध कम होगा वह बल्ब अधिक प्रकाश देगा और जिस बल्ब में प्रतिरोध अधिक होगा वह बल्ब कम प्रकाश देगा। अब यहां पर देखो, जिसकी शक्ति अधिक उसका प्रतिरोध कम और जिसकी शक्ति कम उसका प्रतिरोध अधिक। अब इसलिए अधिक शक्ति वाले का, यानी कि यदि P का मान अधिक है तो R का मान कम हो जाएगा, तो अधिक शक्ति वाला बल्ब यहां पर अधिक प्रकाश देगा। इसका मतलब क्या हुआ कि 200 वाट वाला जो बल्ब है वह अधिक प्रकाश देगा 100 वाट वाले बल्ब की अपेक्षा, क्योंकि यहां पर P का मान कम है, इस कारण से R का मान इसके लिए अधिक होगा और यहां पर P का मान अधिक है तो R का मान क्या होगा, कम हो जाएगा। अब हम बात करते हैं देखिए श्रेणी क्रम में। अगर हम श्रेणी क्रम में किन्हीं बल्बों को जोड़ना चाहते हैं तो श्रेणी क्रम का तरीका क्या होता है कि पहले बल्ब का एक सिरा दूसरे बल्ब के दूसरे सिरे से जोड़ेंगे, तो हमने यहां पर दूसरा सिरा जोड़ दिया। इसी प्रकार से दूसरे बल्ब का जो दूसरा सिरा है उसको हम तीसरे बल्ब के अगले सिरे से जोड़ेंगे, यहां पर इसको भी आपस में जोड़ दिया। अब इसके पश्चात जो पहले बल्ब का एक सिरा है पहले बल्ब का एक सिरा यहाँ पर देखो यह है और दूसरे बल्ब का ये दूसरा सिरा है। इनको हम वैद्युत स्रोत से जोड़ते हैं। अब इस वैद्युत स्रोत से इनको हम लोग जोड़ रहे हैं। अब जब वैद्युत स्रोत से इनको जोड़ेंगे तो यह जो पूरा क्रम है इसको हम बोलते हैं श्रेणी क्रम संयोजन। अब इसमें यदि आप देखोगे तो बल्ब को जब हम जला रहे हैं तो यहाँ पर आप देख रहे हो ये जो 100 वाट वाले बल्ब हैं, ये आप देख पा रहे होगे, ये 100 वाट वाले बल्ब अब अधिक रोशनी दे रहे हैं और 200 वाट वाला बल्ब बहुत कम रोशनी दे रहा है। इसके केवल आपको स्प्रिंग जलती हुई नजर आ रही है। अब देखो ये जो परिपथ है वो पूरा कंप्लीट है। अगर हम बल्ब को क्या करें, हटा दें, और यदि बल्ब को हटा दे रहे हैं तो ये क्या हो गया, परिपथ इनकम्प्लीट, परिपथ हट गया, खुला हो गया, इस कारण से विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हो रही। लेकिन जैसे ही बल्ब को जोड़ेंगे तो आप देखोगे यहां पर विद्युत धारा का पुनः प्रवाह होने लगा। इसका कारण क्या होता है इसको हम लोग जानते हैं। अब बात करते हैं देखो श्रेणी क्रम संयोजन की। जब श्रेणी क्रम संयोजन में हम किन्हीं बल्बों को लगाते हैं तो श्रेणी क्रम संयोजन में धारा समान होती है, और जब धारा समान होती है तब इस स्थिति में P बराबर आई स्क्वायर इंटू आर हो जाता है। इसका मतलब है P अनुक्रमानुपाती होगा R के। अब जो यहां पर शक्ति है वह प्रतिरोध के अनुक्रमानुपाती है। इसका मतलब शक्ति अधिक उसका प्रतिरोध अधिक, और जिसकी शक्ति कम उसका प्रतिरोध भी कम होगा। और अभी बोला जिसके लिए प्रतिरोध का मान कम होगा वह बल्ब अधिक प्रकाश देगा। अब यहां पर यदि प्रतिरोध को कम करना है तो शक्ति को भी कम करना पड़ेगा। इसका मतलब कम शक्ति वाला बल्ब अधिक प्रकाश देगा और अधिक शक्ति वाला बल्ब कम प्रकाश देगा। इसका अर्थ क्या हुआ कि P बराबर 100 वाट यदि लेंगे तो 100 वाट वाला बल्ब जो होगा वो अधिक प्रकाश देगा 200 वाट बल्ब की अपेक्षा। क्यों ऐसा है? क्योंकि यहां पर इसके लिए शक्ति कम है तो प्रतिरोध कम होगा, और इसके लिए शक्ति अधिक है तो प्रतिरोध का मान अधिक होगा। तो यह याद रखते हैं, क्या बताया कि समांतर क्रम में अधिक शक्ति वाला बल्ब प्रकाश अधिक देता है क्योंकि वहां पर आर व्युत्क्रमानुपाती होता है शक्ति के, और श्रेणी क्रम में कम शक्ति वाला बल्ब अधिक प्रकाश देता है क्योंकि यहां पर P अनुक्रमानुपाती हो जाता है आर के। आपको यह बात समझ में आई होगी।